Hey guys, welcome back to our YouTube channel The Info Ocean में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। त्रिदेवों में ब्रह्मा जी ने सृष्टि की रचना की है। भगवान विष्णु उसका संचालन करते हैं, जबकि भगवान शिव संहार करते हैं। महादेव अपने भोले स्वभाव के साथ साथ अपने क्रोध के लिए भी जाने जाते हैं। हमेशा ही शांत और सरल स्वभाव में रहने वाले महादेव अगर कभी भी क्रोधित हो जाते हैं तो उनके क्रोध को शांत करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। पुराणों में महादेव के क्रोध से संबंधित बहुत सारी कथाओं का वर्णन मिलता है, जिनमें से एक कथा के अनुसार महादेव ने क्रोधवश अपने ही पुत्र यानी कि श्री गणेश का सिर काट कर धड़ से अलग कर दिया था। हालांकि इससे जुड़ी संपूर्ण कथा के बारे में हम सब जानते हैं, लेकिन बहुत कम लोगों को इस बात के बारे में पता होगा कि महादेव ने क्रोध में आकर न केवल गणेश जी का बल्कि अन्य भी कई लोगों का सिर काटकर धड़ से अलग कर दिया था, जिनमें से सबसे पहले बात करते हैं ब्रह्मा जी की। दरअसल एक बार ब्रह्मा जी और विष्णु जी के बीच में कौन सर्वश्रेष्ठ है, इस बात को तय करने में मुश्किल हो रही थी। उसी समय एक आकाशवाणी हुई थी जिसमें कहा गया था कि जो भी शिवलिंग का आदि और अंत ढूंढ लेगा वही सबसे श्रेष्ठ कहलाएगा। इस बात को हजारों वर्ष बीत जाने के बाद भी कोई भी शिवलिंग का आदि और अंत नहीं जान पाया। उस समय अपने आप को श्रेष्ठ साबित करने के लिए ब्रह्मा जी ने झूठ बोला कि वे शिवलिंग का आदि और अंत जान चुके हैं। महादेव को जैसे ही पता चला कि ब्रह्मा जी ने असत्य कहा है, तब वे तुरंत ही क्रोध में ब्रह्मा जी के सामने प्रकट हुए और ब्रह्मा जी का एक सर काट दिया। इसके अलावा महादेव ने क्रोध में आकर ब्रह्मा जी के पुत्र प्रजापति दक्ष का सिर भी काट दिया था। हम सब ये जानते हैं कि प्रजापति दक्ष की पुत्री यानी कि देवी सती आमंत्रण न होने के बावजूद भी अपने मायके में हो रहे एक यज्ञ में सम्मिलित होने पहुंची थी। उस समय शिवजी के बारे में प्रजापति दक्ष ने अपशब्द कहे थे, जिससे नाराज होकर देवी सती ने हवन कुंड में कूदकर आत्मदाह कर लिया था। इस घटना से क्रोधित होकर भगवान शिव ने प्रजापति दक्ष का सिर धड़ से अलग कर दिया था। हालांकि कुछ समय बाद अपने किए पर पछताकर प्रजापति दक्ष ने क्षमा मांगी थी। तब भगवान शंकर ने प्रजापति को उसके सिर के बदले बकरे का सिर लगा दिया था और यज्ञ को संपन्न करवाया था। इसके बाद बात करते हैं जलंधर के बारे में। जलंधर सागर का जातक पुत्र था। उसके अत्याचार से सभी परेशान रहते थे। वह इतना क्रूर था कि उसने अपने स्वयं के गुरु यानी कि शुक्राचार्य का भी निरादर किया था। देवी लक्ष्मी भी सागर से उत्पन्न हुई है, इसीलिए जलंधर को देवी लक्ष्मी का जातक भाई माना जाता है।
इसी कारण से देवी लक्ष्मी ने भगवान विष्णु से ये वचन लिया था कि वे जलंधर का अंत ना करें। जलंधर की पत्नी वृंदा एक पतिव्रता नारी थी और वे विष्णु भगवान की अनन्य भक्त थी। उसी के तपोबल के कारण जलंधर और भी शक्तिशाली हो गया था। धीरे धीरे जलंधर देवताओं के लिए एक चुनौती बन गया था और उसी समय जलंधर देवी पार्वती पर कुदृष्टि डालने की भूल कर बैठा, जिसके परिणाम स्वरूप भगवान शिव ने क्रोध में आकर जलंधर का वध करके उसके सिर को धड़ से अलग कर दिया। इसके आगे बात करें तो कथा मिलती है कि तारकाक्ष, कमलाक्ष और विद्युन्माली ये तीनों ही मिलकर tripurasur कहलाते थे। इन तीनों को ब्रह्मा जी से एक अनोखा वरदान प्राप्त था, जिसके मुताबिक उनकी मृत्यु तभी हो सकती है जब अभिजीत नक्षत्र में तीनों भाइयों के महल एक साथ एक स्थान पर आ जाए और उस समय कोई शांत पुरुष असंभव रथ और असंभव शस्त्र से उन पर वार करे, तभी ही उनकी मृत्यु हो सकती है। इस वरदान के चलते तीनों राक्षसों ने स्वर्गलोक में हाहाकार मचा दिया। तब इनका अंत करने के लिए महादेव ने एक अद्भुत रथ बनवाया। इस रथ के पहिए सूर्यदेव और चंद्रमा को बनाया गया, जिसके बाद भगवान शिव ने कार्तिक पूर्णिमा के दिन अभिजीत नक्षत्र में tripurasur का सिर धड़ से अलग करके उनका अंत कर दिया। इस घटना से सभी देवी देवता प्रसन्न हुए और महादेव को त्रिपुरारी और त्रिपुरांतक नाम दिया। आज के इस वीडियो में हमने बताया कि महादेव ने न केवल गणेश जी का बल्कि कई अन्य लोगों का भी मस्तक काट के धड़ से अलग कर दिया था। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग और knowledgeable video देखने के लिए हमारे चैनल The Info Ocean को subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।